हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने techno pova 5 Pro Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फोन का कॉल अगर शो नहीं हो रहा है तो इसके प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फोन में कॉल शो नहीं हो रहा है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फोन में ये जो फाइल का ऐप होता है ना, गूगल फाइल का ये ऐप ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ना ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको जो है ना नीचे की साइड आना है। इसमें आपको ना एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे ये मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे, ठीक है ना। आपको नीचे की साइड ये वाला ऑप्शन मिलता है, ये वाला कॉल मैनेजमेंट का। इसके ठीक सामने आपको 3 डॉट का ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस पेज में ऐप इन्फो का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज में स्टोरेज एंड कैच पे टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका जो है ना ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब आपको है ना बैक पेज पे आना है, तो कॉल मैनेजमेंट के ऊपर आना है। यहाँ पर आपको ना एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ये वाला एंड्रॉइड सिस्टम। एंड्रॉइड सिस्टम के ठीक सामने भी आपको ये 3 डॉट पे टैप करना है। आपका ये पेज आता है, इसमें आपको ऐप इन्फो का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर भी आपको स्टोरेज एंड कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अगला काम करना क्या है, मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है थोड़ी देर तक, तो आपका एक पेज आता है ये वाला, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो गया, ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है। अगला काम करना क्या है, मोबाइल फोन का ना सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिस्टम अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये सिस्टम अपडेट का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस पेज में नीचे ऑनलाइन अपडेट का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम करना क्या है, मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो होता है erase all data factory reset का, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा, तो फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन दोबारा टैप करेंगे तो इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन में जो कॉल शो नहीं हो रहा है ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखना है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या आप अपने फोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।